हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका डेली करंट अफेयर सीरीज़ में। आज है 7 फरवरी 2023 और हम बात करेंगे current affairs के महत्वपूर्ण बिंदुओं पे जो आने वाले एग्जाम में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने साढ़े चार सौ करोड़ रुपए में नैनो यूरिया संयंत्र का शिलान्यास कहाँ किया है? तो आंसर है झारखंड के देवघर में साढ़े चार सौ करोड़ रुपए का जो नैनो यूरिया प्लांट है इसकी आधारशिला रखी है। यह देश का पांचवा नैनो यूरिया संयंत्र होगा। नैनो यूरिया जो है ये एक ठोस यूरिया का लिक्विड फॉर्म है। ये बहुत ही बेनिफिशियल एक कंसेप्ट है। जैसे 500 ml मतलब आधा लीटर जो एक बॉटल है लिक्विड यूरिया के, उसमें उतना कंटेंट होता है जितना एक यूरिया के सॉलिड वाले में पूरे बैग में होता है। तो इस तरह से ये 40,000 ppm parts पर मिलियंस नाइट्रोजन के बराबर होता है, जो 500 ml का एक बॉटल है। तो इसमें फ़ायदा ये होता है कि ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस वगैरह जो है वो आ, कम किया जा सकता है। इसके अलावा जो हम यूरिया डालते हैं खाद, वो मिट्टी में डालते हैं और जड़ों से ये पूरे प्लांट में जाता है। बट जो लिक्विड यूरिया है वो डायरेक्टली स्प्रे करेंगे तो पूरे प्लांट को मिल जाता है और ये ग्लोबल वार्मिंग को कम करने में भी हेल्पफुल सिद्ध हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने पहली बार अपना स्थापना दिवस कब मनाया है? तो आंसर है 4 फरवरी 2023। 26 जनवरी को भारत के गणतंत्र बनने के दो दिन बाद 28 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय जो है वो अस्तित्व में आया था। तो इस बार अगर हम बात करें तो जो स्थापना दिवस मनाया गया है इसके मुख्य अतिथि थे न्यायमूर्ति सुदर्शन मेनन और इसकी ये तिहत्तरवीं वर्षगांठ थी। जो एड्रेस की हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है डी वाई चंद्रचूड़, उन्होंने इसको एड्रेस किया। नेक्स्ट है, मॉर्निंग कंसल्ट नाम की एक यूएस बेस्ड काउंसलिंग फर्म है, उसके अनुसार भारत उसके अनुसार दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता कौन बन गए हैं? तो आंसर है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, जो दूसरी बार 78% की रेटिंग के साथ दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बने हैं। इस स्टडी में 22 देशों को इंक्लूड किया गया था। तो इसमें सेकंड नंबर पे रहे हैं एंड्रस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर 68% के साथ, और ये मैक्सिको के हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन को काफ़ी पीछे छोड़ दिया है। इनकी रेटिंग सिर्फ 40% है। और अगर हम दूसरे दिग्गज नेताओं की बात करें जैसे इमैनुअल मैक्रोन या फिर रिसेंटली बने इंग्लैंड के प्रधानमंत्री जो हैं ऋषि सुनक जी, तो वो नरेंद्र मोदी से काफ़ी पीछे हैं।
अगला है, सरकार ने पीएम कुसुम योजना को कब तक बढ़ा दिया है? तो ये योजना है प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, इसको पीएम कुसुम के नाम से जाना जाता है। 2019 में ये लॉन्च की गई थी और 2022 तक इसको एंड होना था, बट इसे 2026 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। इसके तीन बेसिक ऑब्जेक्टिव्स हैं, जैसे कि दो मेगावाट तक की क्षमता वाले छोटे-छोटे बिजली के जो संयंत्र हैं उनको स्टेबलाइज करना, स्टैंड अलोन सौर ऊर्जा संचालित कृषि पंपों की स्थापना करना, जो सिंचाई के लिए एग्रीकल्चर लैंड में यूज़ किए जाते हैं पंप्स, उनको सोलर एनर्जी से जोड़ना, सोलर पैनल बेस्ड बनाना। और 2022 तक इसको 30,800 मेगावाट की सोलर कैपेसिटी के साथ जोड़ना इसका एक ऑब्जेक्टिव है। अगला है, किस कंपनी को परमाणु टरबाइनों के लिए महत्वपूर्ण घूर्णन भागों की आपूर्ति करने वाली भारतीय पहली कंपनी के रूप में अनुमोदित किया गया है? ये एक कंपनी है जिसको परमिशन मिल गई है जो परमाणु टरबाइंस होते हैं उनको पार्ट्स सप्लाई करने की। इनका समझौता हुआ है जनरल इलेक्ट्रिक जेई नाम की एक कंपनी से, जो एक लंबे समय से इस तरह के इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करता है। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है जो कस्टमर है उसको विश्वसनीय बिजली प्रदान करना और कम कार्बन उत्सर्जन वाली मशीनरी बना के less carbon emission goal achieve करना। अगला है, संयुक्त अरब अमीरात के उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री और दुबई के शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम, इन्होंने अल मिन्हाद का नाम जो है वो बदलकर क्या रख दिया है? तो ये एक सिटी है अल मिन्हाद नाम की, इसका नाम चेंज हुआ है, इसका नाम अब हिंद शहर के नाम से जाना जाएगा। इससे पहले भी इस तरह का कुछ काम इन्होंने किया है, जैसे कि बुर्ज दुबई जो 2010 तक बुर्ज दुबई के नाम से जाना जाता था, उसको अब बुर्ज खलीफा के नाम से जाना जाता है। आपने सुना ही होगा, ये बहुत ही ऊंची एक इमारत है। तो ये यूएई के राष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक शेख खलीफा बिन जैयद अल नाहयन को ऑनर करने के लिए चेंज किया गया था नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टार जिम्नास्ट को अंतर्राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी द्वारा किए गए डोप परीक्षण में विफल रहने के कारण 21 महीनों के लिए प्रतिबंधित किया गया है? तो आंसर है दीपा कर्माकर। दीपा कर्माकर जो है वो एक बीटा टू एगोनिस्ट हाइजेनामाइन पॉजिटिव पाई गई थी। ये एक ड्रग है, तो इसके लिए इनको पॉजिटिव पाया गया था, जिसके कारण इनको 21 महीने के लिए प्रतिबंधित किया गया है। तो ये एजेंसी अंतर्राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी, इंटरनेशनल टेस्टिंग एजेंसी, तो ये जो एजेंसी है एक इंडिपेंडेंट और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो जिम्नास्ट फेडरेशन के लिए डोपिंग रोधी परीक्षण प्रक्रियाओं को देखता है।
अगला है, लंदन की service consultancy firm EB, newspaper agency है, इसका नाम ईवी है, ने अपनी रिपोर्ट में दो भारतीय अर्थव्यवस्था का कितना अनुमान जताया है? तो ईवी के अकॉर्डिंग भारत जो है वो 26 ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बन जाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक। तो जो ड्रीम है नरेंद्र मोदी जी का भारत को डेवलपिंग नेशन से डेवलप्ड नेशन बनाने का, इसकी तरफ ये एक पॉजिटिव रिमार्क है। नेक्स्ट है, किसे एम्स बिलासपुर की गवर्निंग बॉडी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो पद्मश्री डॉक्टर रणदीप गुलेरिया हैं, जो बिलासपुर एम्स जो है All India Institute of Medical Sciences, उसकी गवर्निंग बॉडी के अध्यक्ष के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। डॉक्टर गुलेरिया देश के पहले ऐसे डॉक्टर हैं जो pulmonary and critical care medicine में एमडी बने थे, एमडी की डिग्री हासिल की थी और इन्हें 2015 में भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। नेक्स्ट और आज की सीरीज का ये अंतिम क्वेश्चन है, दसवें राष्ट्रपति पाकिस्तान के जिनका हाल ही में निधन हुआ है वो कौन थे? आपने नाम सुना ही होगा, परवेज़ मुशर्रफ, जनरल परवेज़ मुशर्रफ, इनका हाल ही में निधन हो गया है। इनका जन्म अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में हुआ था, दरियागंज में, और ये उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत का विभाजन हुआ तो पाकिस्तान चले गए थे। तो 1965 का जो भारत पाकिस्तान का युद्ध था, इसमें इन्होंने यंग ऑफिसर के रूप में पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद 1971 में ये इंडिया पाक युद्ध में कमांडर के रूप में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। फिर अक्टूबर 1999 में इन्होंने सेना प्रमुख के रूप में पार्टिसिपेट किया। कारगिल वार जो है 1999 का, उसमें भी इनका मेन कंट्रीब्यूशन था उसको स्टार्ट करने में। और ये 1999 में इन्होंने पाकिस्तान की लोकतांत्रिक सरकार को हटाकर अपना शासन स्टार्ट किया था। और जून 2001 में मुशर्रफ ने तत्कालीन राष्ट्रपति मोहम्मद रफ़ीक तरार के इस्तीफे के बाद स्वयं को पाकिस्तान का राष्ट्रपति घोषित कर दिया था। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।